लॉकडाउन 3.0 की शुरुआत में ही प्रवासी मजदूरों का घर वापस जाना एक बड़ा राजनीतिक मसला बन चुका है। congress समेत कई विपक्षी पार्टियों ने आरोप लगाया है कि इस संकट के वक्त में भी केंद्र सरकार मजदूरों से टिकट का पैसा वसूल रही है। इस मसले पर अब congress और भारतीय जनता पार्टी में आर पार की जंग शुरू हो चुकी है। congress की ओर से राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने सरकार पर हमला बोला है, तो वहीं bjp भी अपने बचाव में उतर चुकी है। गौरतलब, मजदूरों के लिए केंद्र सरकार ने जो ट्रेन चलवाई है उनका नाम श्रमिक ट्रेन दिया गया है। वहीं congress समेत कई विपक्षी पार्टियों ने आरोप ये लगाया कि modi सरकार मजदूरों से इस यात्रा का पैसा वसूल रही है।